नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके चैनल पर मैं हूँ डॉक्टर अन्मोल कुमार आज हम बात करेंगे सुहागा के वारे में आप में से कई ऐसे भीवर्स हैं जिनका ये सवाल रहता है कि सुहागा के बारे में बताएं और उसका जो गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिंटम्स हैं उस पर डिसकस करें आज मैं आपको दोस्तो सुहागा जिसे हम लोग बोरेक्स कहते हैं बोरेक्स होमेपैथी में एक बहुत ही परसिद्ध दवा है और हम इसके डोज के बारे में भी बात करेंगे कि इस दवा का सेवन हमें किस तरह से करना है देखिए बोरेक्स जो है या एक बहुत ही आम दवा है हमेपैथी में जो आपके गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रेक्ट के लिए बहुत ही खास दवा है छोटे बच्चों से लेकर के महिलाओं तक के लिए या दवा बहुत ही उपयोगी है इस पर मेरा एक वीडियो है उसे आप जाकर देख सकते हैं वहाँ पर आपको विश्ट्रित जानकारी मिल जाएगी लेकिन मैं यहाँ आपको गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल सिंटम्स और फीमेल सिंटम्स जो है बोरेक्स के उसके बारे मैं चर्चा करूँगा दोस्तो बोरेक्स जो है हमारे गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल इरिटेशन के लिए बहुत ही खास दवा है जहाँ पर आपको देखने को मिलता है ulcerative mouth जब हम बात करते हैं जहाँ पर excessive salivation देखने को मिलता है जहाँ पर आप बच्चे में या फिर बड़े में भी आप देखेंगे कि बहुत जादा लार बनता है उनके मूह में और उनमें जो है बराबर जो white fungus like growth जो हो जाते हैं जिसे हम लोग candidiasis कहते हैं apthuous mouth कहते हैं उसमें borax बहुत अच्छा काम करता है और खास करके जो painful gum boil हो जाते हैं हमारे मूह में उसमें भी बहुत अच्छा काम करता है जब मसूडे में आपको छाले पड़ जाते हैं मसूडे में आपको घाव हो जाते हैं boil हो जाते हैं वहाँ पर borax एक बहुत ही उपयोगी दवा है दोस्तो borax के cases में हम यह देखते हैं कि आपको पेट में गड़बड़ी रहेगी अपच की शिकायत रहती है और वहाँ पर आपको देखेंगे बहुत जादा मातरा में gas भी बनता है अगर आप रोगी को कहीं भी दबाते हैं किसी भी अंग को तो उनको डकार आने लगता है गैस निकलता है इस तरह का लक्षन जो इसका पिकुलियर लक्षन है कि दबाने के बाद सरीर के किसी भी अंग को दबाने के बाद अगर बैक्ती से डकार आवे उनके मूँ से डकार गेस निकलता है तो बोरेक्स उसकी भूएच खास नवा है इस तरह से जिस भी पेसेंट में बोमेटिंग डेशी टेंडेंसी बोमेटिंग टेक्षी टेंडेंसी होगी आप दचेंगे कोओलिक हो जाता है पेट में दर्द होने लगता है कभी कबार उनका जो है 10 आने लगता है इस तरग के लक्षन में अगर आप बो polymer X का 7 कराते हैं तो इसे बहुत लाव होता देखा गया है दोस्तों मुखरू cannabis से जो फंगस की तरग ग्रोथ हो जाते हैं हमारे मूँ में हमारे जीव में उसमें ये दवा बहुत ही अच्छा लाव करता है और वहाँ पर जो इसका डोज होगा आप बोरेक्स 30 पोटेंसी की दवा को पांच-पांच बुन तीन भर में चार बार ले सकते हैं और आपको एक से दो दिन में आपको लाब दिखने लगता है दोस्तो यहाँ पर जो गम बोईल होते हैं वहाँ पर आपको मर्क सोल को भी याद करना चाहिए उसमें भी इस तरह के लक्षन है और उस लक्षन में अगर मर्क सोल भी दोस्तो सेवन दो तीन खुरा किया जाए तो बहुत अच्छा लाब करता है यहाँ पर आप मर्क सोल 200 को पाच बुन सुबा साम दो बार तीन दिनों तक लेंगे तो तुरंट आपको लाब हो जाता है दोस्तो अगली जो लक्षन में इस क्या बताऊंगा वो है दोस्तो महिलाओं के बारे में महिलाओं के लिए बोरेक्स एक बरदान सबरूप दवा है क्योंकि बोरेक्स एक ऐसी दवा है जो महिलाओं के स्वेद परदर में बहुत ही खास है आप देखेंगे कि जो लिकोरिया होता है, वाइट लिकोरिया, जहां पर आप देखेंगे कि पानी की धार की तरह लिकोरिया बहता है, वहां पर ये बहुत अच्छा काम करता है, सफ्टेदी लिये हुए जो सफ्ट परदर होते हैं, उसमें बहुत अच्छा काम करता है, और मा महिलाओं का मासिक चक्र है जब मासिक स्राव होने को रहते हैं तो उनके पेट में बहुत ही तीव्र दर्द होता है जिसे हम लोग मैम्ब्रैनस डाइसमीनियओरिया कहते हैं। उस में जो डिसमीनियओरिया है उसकी यद्य बहुत ही खास दवा है और अगर यह membranous dysmenoria है तो बोरेक्स उसकी एक बहुत ही उचीत दवा है और वहां पर महिलाओं के लिए यह दवा बहुत ही खास हो जाता है अगला जो इसका लक्षान है दोसतो महिलाओं के किसिस में वह है बांजपन की इस्थिति आप देखेंगे कि बहुत सी महिलाएं जो हैं उनमें दोस्तो एस्टिलीटी आ जाती है बांजपन आ जाता है उसमें भी अगर बोरेक्स का नियमित 7 महिलाओं को कराए जाए 6 माह तक तो दोस्तो उनको बहुत लाब होता है बोरेक्स 30 पोटेंसी यहां पर आप 5-5 गुन 3 बा कारे में और आपको बिश्त्री जानकारी लेना है तो मेरा बोरेक्स पर वीडियो है सुहगा जिसे हम लोग कहते है उस पर आप जाकर वीडियो यूट्यूब पर देख सकते हैं तो आज के लिए इतना ही प्लीज लाइक और सेर माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चै थेख सकते हैं तो मुड्या यूटा है अथा जो यूटा यूटा देख सकते हैं अजियो जए तो आदेख सेर में आप जानकारी लें राइक है विगरा आप ठेख सकती है तो आर आप